नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Bibliophile. तो दोस्तों, सबसे पहले आप इस चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई भी वीडियो अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों, आज मैं भारतीय संविधान के 100 प्रश्न लेके आया हूँ जो पिछले 10 वर्षों के प्रश्न पत्रों का निचोड़ है। इससे पहले मैंने 150 प्रश्न का वीडियो जो है वो अपलोड कर दी है, तो आप उसे जाके चैनल में जाके देख सकते हैं। दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना ऑफिशियल यूट्यूब यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. Question number first, Bharat के राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो भारत का मुख्य न्यायाधीश। भारत का मुख्य न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, स्वतंत्र भारत का प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन था? तो वो थे जे बी मावलंकर। जे बी मावलंकर जो थे वो भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे। Question number three, question number three, पहला पिछड़ा वर्ग आयोग उन्नीस सौ तिरपन में किसकी अध्यक्षता में नियुक्त किया गया था? तो वो काका कालेलकर। काका कालेलकर की अध्यक्षता में पहला पिछड़ा वर्ग आयोग जो था वो नियुक्त किया गया था। क्वेश्चन नंबर फोर, भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्य संविधान में किस भाग में अंकित हैं? तो वो संविधान के भाग फोर ए में अंकित हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, हमारे राष्ट्रीय गीत में कितने पद हैं? तो वो पांच हैं। हमारे राष्ट्रीय गीत में कितने पद हैं? पांच। क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रधानमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी है? प्रधानमंत्री लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। इसका मतलब यह है कि प्रधानमंत्री किसके प्रति रिस्पॉन्सिबल होते हैं? तो वो लोकसभा के प्रति होती हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। तो राज्यसभा का पदेन सभापति या फिर चेयरमैन जो होते हैं वो होते हैं वाइस प्रेसिडेंट, उपराष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर एट, राज्यसभा के सदस्य हैं राज्य विधानसभा के सदस्यों द्वारा चयनित। राज्यसभा के जो मेंबर होते हैं वो राज्य विधानसभाओं के राज्य विधानसभाओं के सदस्यों का द्वारा चयनित होते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, मौलिक अधिकारों का व्यापक उद्देश्य उद्देश्य सुनिश्चित करता है व्यक्तिगत स्वतंत्रता। मौलिक अधिकारों का व्यापक उद्देश्य जो है वो व्यक्तिगत स्वतंत्रता को सुनिश्चित करता है। क्वेश्चन नंबर टेन, संसद के दोनों सदनों के बीच अधिकतम अंतराल इस इससे अधिक नहीं होना चाहिए छः महीने। छः महीने से अधिक दोनों दोनों सदनों का, दोनों संसद के दोनों सदनों का अंतराल जो है वो छः महीने से अधिक जो है वो नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन, चौथा स्तंभ का अर्थ है प्रेस। प्रेस जो है वो चौथा स्तंभ है हमारे लोकतंत्र में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भारत का योजना आयोग कब गठित हुआ था? तो 1950 में, और ये एक परामर्शदायी निकाय था। अब योजना आयोग की जगह नीति आयोग गठित हो चुका है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सूचना का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ? तो ये 2005 में। 2005 में सूचना का अधिकार अधिनियम जो था वो लागू हुआ था।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत का संविधान कैसा है? आंशिक कठोर, आंशिक लचीला। ना तो ये ज़्यादा कठोर है और ना ही ये ज़्यादा लचीला है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, संघ लोक सेवा आयोग अपने कार्य पर वार्षिक रिपोर्ट प्रस्तुत करता है तो वो राष्ट्रपति को। यूपीएससी यो वो अपने कार्य की वार्षिक रिपोर्ट किसे प्रस्तुत करते हैं? राष्ट्रपति को। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, राष्ट्रपति द्वारा एक वित्त आयोग का गठन किया जाता है हर पाँच वर्ष में। राष्ट्रपति द्वारा एक वित्त आयोग का गठन हर पाँच वर्ष में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, किसी राज्य का राज्यपाल अपने पद की शपथ लेता है तो राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा। हाई कोर्ट का जो, हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होते हैं उनके द्वारा राज्यपाल जो है वो शपथ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन, राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेशों का अनुमोदन होना चाहिए विधान सभा द्वारा। क्वेश्चन नंबर एटीन, राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेशों का अनुमोदन होना चाहिए विधानसभा द्वारा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायतों का प्रावधान है? तो भाग नौ में। भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायतों का प्रावधान है? भाग नौ में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भारत में राजनीतिक शक्ति का मुख्य स्रोत क्या है? तो जनता। भारत में राजनीतिक शक्ति का मुख्य स्रोत क्या है? जनता। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, सूचना का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो ये कानूनी अधिकार है। सूचना का अधिकार कानूनी अधिकार है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष। लोकसभा का अध्यक्ष संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, कौन भारत का निर्विरोध राष्ट्रपति चुना गया? तो डॉक्टर नीलम संजीव रेड्डी। डॉक्टर नीलम संजीव रेड्डी जो थे वह भारत के निर्विरोध राष्ट्रपति चुने गए थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, लोकसभा को कौन स्थगित कर सकता है? तो राष्ट्रपति। राष्ट्रपति लोकसभा को स्थगित कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों किस आयु तक जो है वो अपने पद पर बने रहते हैं? तो वो सिक्सटी फाइव। हाई सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश होती है उनके रिटायरमेंट एज क्या होती है? Sixty five year. Question number twenty six, भाषाई आधार पर किस वर्ष भारत राज्य पुनर्गठित हुआ था? तो नाइनटीन फिफ्टी सिक्स। भाषा आधार पर सबसे पहले जो स्टेट बनी थी वो आंध्र प्रदेश बनी थी और ये कब बनी थी? नाइनटीन फिफ्टी सिक्स ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, किस संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा की सीटों की संख्या को बढ़ाया गया था? तो इसका सही जवाब है इकतीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में, और ये सीटें बढ़ाई गई थी लोकसभा की 525 से 545, 525 से 545 तक। क्वेश्चन नंबर 28, राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा को भंग कर सकता है? तो आर्टिकल 85। आर्टिकल 85 के मुताबिक राष्ट्रपति जो है वो लोकसभा को भंग कर सकता है।
Question number twenty nine, Lok Sabha के प्रथम आम चुनाव किस वर्ष हुए थे? तो 1952 में, उन्नीस सौ बावन में। लोकसभा के जो प्रथम आम चुनाव हुए थे, जनरल इलेक्शन जो हुए थे 1952 में हुए थे। क्वेश्चन नंबर थर्टी, चुनाव में एक उम्मीदवार की जमानत जब्त हो जाती है यदि वह डाले गए वैध मतों के एक बटे छः से अधिक प्राप्त न कर सके। चुनाव में एक उम्मीदवार की जमानत तब जमानत तब जब्त हो जाती है जब वो डाले गए वैध मतों का एक बटे छः से अधिक प्राप्त ना कर सके। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, पंच पंचशील सिद्धांत की घोषणा किसने की थी? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने 1954 में की थी पंचशील की घोषणा। Question number thirty two, cabinet mission किस वर्ष भारत आया था? तो 1946 को। कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में भारत में आया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, किस राज्य का पृथक अलग संविधान है? तो जम्मू और कश्मीर का। जम्मू और कश्मीर का जम्मू और कश्मीर का अलग से संविधान है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, भारत के संविधान में कौन सा अनुच्छेद चुनावों से संबंधित है? तो 324 से 329 को भाग 15। भारत के संविधान में कौन सा अनुच्छेद इलेक्शन से संबंधित है, चुनावों से संबंधित है? तो वो आर्टिकल 324 एंड 324 से 329 तक क और भाग ये 15 में आता है। क्वेश्चन नंबर 35, संविधान संशोधन किस अनुच्छेद में है? तो ये भाग 20 और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में है। संविधान संशोधन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आर्ट, किस आर्टिकल में है? तो वो पार्ट 20 में और आर्टिकल 368 में है। क्वेश्चन नंबर 36, भारत में 1975 से 1977 के मध्य आपातकाल की घोषणा किस अनुच्छेद द्वारा की गई थी? तो वो आर्टिकल 352 में की गई थी। इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ पे नेशनल इमरजेंसी, नेशनल इमरजेंसी राष्ट्रीय आपातकाल 1975 से उन्नीस सौ सतहत्तर के बीच हुआ था और ये आर्टिकल 352 के बीच में आता है। क्वेश्चन नंबर 35, केंद्रीय कैबिनेट मंत्री को कौन नियुक्त करता है? तो प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति। केंद्रीय कैबिनेट मंत्रियों को कौन नियुक्त करता है? तो प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर 36, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे वो भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे। क्वेश्चन नंबर 37, भारत के प्रधानमंत्री जिन्होंने संसद का सामना नहीं किया था उनका क्या नाम था? चौधरी चरण सिंह। चौधरी चरण सिंह जी ने, वो भारत के ऐसे प्रधानमंत्री थे जिन्होंने संसद का कभी सामना नहीं किया था, वो संसद में कभी भी नहीं गए थे। क्वेश्चन नंबर 38, भारत के राष्ट्रपति को पद और गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश। भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति को पद और गोपनीयता की शपथ जो है वो दिलाते हैं। क्वेश्चन नंबर 39, उपराष्ट्रपति के निष्कासन के संबंध में प्रस्ताव प्रस्तुत किया जा सकता है राज्यसभा में। राज्यसभा में जो उपराष्ट्रपति होते हैं वो चेयरमैन होते हैं और उसी में उनको हटाने का प्रावधान जो है वो राज्यसभा में ही लेके आ सकते हैं।
Question number forty, B K Chaturvedi committee किस से संबंधित कार्य किया है? तो वो तेल के क्षेत्र में कीमत सुधार में। बी के चतुर्वेदी कमेटी जो थी वो तेल के क्षेत्र में कीमत सुधार से रिलेटिव थी। क्वेश्चन नंबर 41, राज्यसभा धन विधेयक मनी बिल को कितने समय तक रोक सकता है? 14 दिन। राज्यसभा मनी बिल या धन विधेयक को कितने दिन तक रोक सकता है? 14 दिन। क्वेश्चन नंबर 42, लोकसभा के अध्यक्ष को उसके पद की शपथ कौन दिलाता है? तो शपथ ही ग्रहण नहीं कर, करनी पड़ती है, शपथ ग्रहण नहीं करनी पड़ती है। लोकसभा के अध्यक्ष को शपथ ग्रहण नहीं करनी पड़ती है। क्वेश्चन नंबर 43, लोकसभा सदस्य बनने की न्यूनतम उम्र क्या है? 25 वर्ष। लोकसभा के मेंबर बनने की उम्र क्या है? 25 वर्ष मिनिमम। क्वेश्चन नंबर 44, लोकसभा अध्यक्ष स्पीकर किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो लोकसभा के सदस्यों द्वारा। लोकसभा अध्यक्ष या स्पीकर को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो लोकसभा के सदस्यों के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 45, राज्यसभा के सदस्य बनने की न्यूनतम उम्र क्या है? 30 वर्ष। लोकसभा में 25 ईयर और राज्यसभा में 30 वर्ष, 30 साल। क्वेश्चन नंबर 46, लोकसभा में शून्यकाल का सर्वाधिक समय सीमा क्या हो सकती है? तो 1 घंटा। लोकसभा में जीरो आवर जो होता है, शून्यकाल जो होता है, उसकी सर्वाधिक समय सीमा क्या हो सकती है? तो वो है 1 घंटा। क्वेश्चन नंबर 47, ये कौन निर्धारित करता है कि अमुक विधेयक वित्त विधेयक है या नहीं? ये कौन डिसाइड करता है कि ये मनी बिल है या नहीं है? तो वो लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। क्वेश्चन नंबर 48, भारत के सुप्रीम कोर्ट का कार्य किस वर्ष शुरू हुआ था? तो 1950 में। भारत के सुप्रीम कोर्ट या उच्चतम न्यायालय का जो कार्य स्टार्ट हुआ था वो कब हुआ था? 1950 में, 1950 में। क्वेश्चन नंबर 49, राज्य अध्यक्ष हेड ऑफ स्टेट कौन होता है? राज्यपाल या फिर गवर्नर बोल सकते हैं इनको। राज्य अध्यक्ष हेड ऑफ स्टेट कौन होता है? तो राज्यपाल। क्वेश्चन नंबर 50, किसी राज्य में विधेयक बिल, विधेयक बिल को बोला जाता है, को वित्त विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो राज्यसभा विधानसभा, राज्य विधानसभा का स्पीकर। देखिए स्टेट में मनी बिल, ये मनी बिल होगा या नहीं होगा ये कौन डिसाइड करता है? तो वो करते हैं राज्य विधानसभा के स्पीकर। क्वेश्चन नंबर 51, किस संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है? तो 61। किस संविधान संशोधन, किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है? तो वो है 61। क्वेश्चन नंबर 52, गोवा, दमन और दीव किस संविधान संशोधन द्वारा भारत का अंग बनाए गए थे? तो बारहवें संविधान संशोधन द्वारा। गोवा और दमन दीव जो थे वो बारहवें संविधान संशोधन, संशोधन द्वारा भारत में मिलाए गए थे या भारत के अंग बन गए थे। क्वेश्चन नंबर 53, विधानसभा चुनावों में ईवीएम, जिसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक्स वोटिंग मशीन, की शुरुआत कब हुई थी? तो 1998 में। विधानसभा चुनावों में ईवीएम की, ईवीएम मशीन की शुरुआत हुई थी 1998 में।
क्वेश्चन नंबर 54, भारत के राष्ट्रगान को पूरा गाने में कितना समय लगता है? तो 52 सेकंड। भारत के राष्ट्रगान को गाने में कितना समय लगता है? तो वो लगता है 52 सेकंड। और दोस्तों राष्ट्रगान किसने लिखा था ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 55, अखिल भारतीय महिला परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो 1927 में। अखिल भारतीय महिला परिषद की स्थापना कब हुई थी? 1927 में। और इसमें ये जो स्थापना की गई थी ये महिलाओं ने खुद ही की थी। क्वेश्चन नंबर 56, सच्चर आयोग की मुख्य सिफारिश क्या थी? तो इनकी मुख्य सिफारिश थी अल्पसंख्यकों को, विशेषकर मुसलमानों को भी आरक्षण का लाभ मिले। सच्चर आयोग की मुख्य सिफारिश ये थी कि अल्पसंख्यकों, जिसमें कि विशेषकर मुसलमानों को भी रिजर्वेशन का लाभ मिले। क्वेश्चन नंबर 57, फकन आयोग कौन सी जांच कर रहा था? तो वह रक्षा खरीदारी में धांधली जो हुई थी उसकी जांच कर रहा था। फकन, फकन आयोग जो था वो रक्षा खरीदारी में हुई धांधली की जांच कर रहा था। क्वेश्चन नंबर 58, पंचशील सिद्धांत की घोषणा कब हुई थी? तो 1954 में। पंचशील सिद्धांत की घोषणा 1954 में पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने की थी। क्वेश्चन नंबर 59, 26 जून 1975 को घोषित आपातकाल को अनुशासन पर्व की संज्ञा किसने दी थी? तो विनोबा भावे ने। विनोबा भावे ने 26 जून 1975 को घोषित आपातकाल को अनुशासन पर्व की संज्ञा दी थी। क्वेश्चन नंबर 60, भारतीय प्रशासनिक सेवा के लिए चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? तो यूपीएससी, जिसकी फुल फॉर्म है संघ लोक सेवा आयोग द्वारा। संघ लोक सेवा आयोग द्वारा भारतीय प्रशासनिक सेवा के लिए चुनाव किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 61, एम के मुखर्जी आयोग किस विषय की जांच कर रहा था? तो सुभाष चंद्र बोस की मृत्यु की। एम के मुखर्जी आयोग जो था वो सुभाष चंद्र बोस की मृत्यु की जांच कर रहा था। क्वेश्चन नंबर 62, संपूर्ण क्रांति टोटल रेवोल्यूशंस की अवधारणा किसने प्रस्तुत की थी? तो जयप्रकाश नारायण जी ने। जयप्रकाश नारायण जी ने संपूर्ण क्रांति टोटल रेवोल्यूशंस का कंसेप्ट जो था वो प्रस्तुत किया था। क्वेश्चन नंबर 63, राष्ट्रीय गान जन गण मन को अंग्रेजी अनुवाद इंग्लिश वर्जन किसने लिखा था? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने। रविंद्रनाथ टैगोर ने राष्ट्रीय गान जन गण मन का अंग्रेजी अनुवाद किया था या फिर लिखा था। क्वेश्चन नंबर 64, भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? तो वो है कमल। क्वेश्चन नंबर 65, भारत का राष्ट्रीय ग्रंथ कौन सा है? गीता। भारत का राष्ट्रीय ग्रंथ क्या है? गीता है। और गीता में 18 अध्याय हैं और 700 श्लोक है। और इसमें श्री कृष्ण जी ने श्री कृष्ण जी ने अर्जुन को उपदेश दिया है और जो उपदेश दिया है वो कुरुक्षेत्र में दिया गया था। और ये पूरे वर्ल्ड का फर्स्ट मोटिवेशनल, अ, उपदेश था। क्वेश्चन नंबर 66, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो वो है हॉकी। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो वो है हॉकी।
क्वेश्चन नंबर 67, बच्चों को अनिवार्य और मुफ्त शिक्षा मुहैया करवाने का एक्ट कब बना? तो 1 अप्रैल 2010 में। 1 अप्रैल 2010 में बच्चों को कंपलसरी और मुफ्त शिक्षा मुहैया करवाने का एक्ट जो था वो बना था। क्वेश्चन नंबर 68, सरकार ने बाल मजदूर अपमान एक्ट कब बदला? तो अक्टूबर 2006 में। सरकार ने बाल मजदूर अपमान एक्ट 2006 में बदला था, अक्टूबर महीने में। क्वेश्चन नंबर 69, संसद की स्थापना कब हुई थी? तो संसद की स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद हुई थी। क्वेश्चन नंबर 70, खरड़ा कमेटी का सभापति कौन था? तो doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar, Bhimrao Ambedkar जो थे वो खरड़ा कमेटी के सभापति थे और इसमें 7 सदस्य थे, 7 मेंबर थे। क्वेश्चन नंबर 71, गणतंत्र शब्द का क्या भाव है? तो गणतंत्र शब्द का भाव राष्ट्रपति पुश्तैनी नहीं होगा। राष्ट्रपति जो होगा वो पुश्तैनी नहीं होगा, उनका चुनाव होगा और उसे इस तरह से भारत जो है वो एक रिपब्लिक ऑफ इंडिया है या फिर गणतंत्र, जिस प्रकार से हम लोग गणतंत्र दिवस मनाते हैं 26 जनवरी को। क्वेश्चन नंबर 72, राजतांत्रिक सरकार क्या है? तो राजा या रानी द्वारा शासित। राजतांत्रिक सरकार जो है वो राजा और रानी द्वारा शासित होती है। क्वेश्चन नंबर 73, अमेरिका में औरतों को वोट डालने का अधिकार कब प्राप्त हुआ था? तो 1926 में। अमेरिका में औरतों को वोट डालने का अधिकार 1926 में प्राप्त हुआ था। क्वेश्चन नंबर 74, विधानसभा के सदस्यों के लिए न्यूनतम आयु क्या है? तो 25 वर्ष, अनुच्छेद 173, 173। विधानसभा के सदस्यों के लिए मिनिमम एज 25 ईयर है और ये अनुच्छेद 173 में आता है। क्वेश्चन नंबर 75, भारत में किसी राज्य का राज्यपाल बनने वाली पहली महिला कौन थी? तो वो थी सरोजिनी नायडू और ये यूपी से थी। भारत में किसी राज्य के राज्यपाल बनने वाली पहली महिला कौन थी? तो वो थी सरोजिनी नायडू और इनका जो चुनाव हुआ था या फिर ये जिस स्टेट में थे तो वो थी उत्तर प्रदेश यूपी में। क्वेश्चन नंबर 76, भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी? तो सुचेता कृपलानी उन्नीस में उत्तर प्रदेश में। भारत के किस राज्य में सबसे पहले महिला मुख्यमंत्री बनी थी? तो वो बनी थी सुचेता कृपलानी और ये बनी थी उन्नीस में यूपी में। क्वेश्चन नंबर 77, किस अधिनियम, किस एक्ट के द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी? तो वो था रेगुलेटिंग एक्ट सतारह के द्वारा और ये सतारह में कोलकाता की राजधानी बनी थी, सॉरी सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। किस अधिनियम के द्वारा कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी? तो वो हुई थी रेगुलेटिंग एक्ट सतारह के द्वारा और सर्वोच्च न्यायालय की जो स्थापना हुई थी वो कलकत्ता में हुई थी सतारह में।
किस सेवन, क्वेश्चन नंबर 78, किस अधिनियम के द्वारा बर्मा को भारत से अलग किया गया था? तो भारत शासन अधिनियम 1935, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, और ये भारत से अलग हुआ था उन्नीस सौ सैंतीस में। बर्मा भारत से अलग जब हुआ था वो 1937 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 79, भारत की संघात्मक व्यवस्था किस देश से ली गई है? तो वो ली गई है कनाडा से। भारत की संघात्मक व्यवस्था कनाडा से ली गई है। क्वेश्चन नंबर 80, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म और मृत्यु कब हुई थी? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था और ये महू मध्य प्रदेश में हुआ था तथा इनकी मृत्यु, भीमराव अंबेडकर की मृत्यु 6 दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन में दिल्ली में हुई थी। क्वेश्चन नंबर 81, राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अधिनियम के द्वारा दी गई है? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 में राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा दी गई है। क्वेश्चन नंबर 82, मौलिक अधिकारों की अवधारणा किस देश से, किस देश के संविधान से ली गई है? तो वो ली गई है संयुक्त राज्य अमेरिका, यूएसए से। मौलिक अधिकारों का जो कंसेप्ट है वो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर 83, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन कहाँ से हुआ था? तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी से। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन कहाँ से हुआ था? तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी से। क्वेश्चन नंबर 84, भारत की देसी रियासतों के विलय में किसने सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो सरदार पटेल तथा बीपी मेनन ने। भारत की देसी रियासतों के विलय में किसने सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? सरदार पटेल तथा बीपी मेमन, मेनन द्वारा। क्वेश्चन नंबर 85, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है? तो वो अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 17, अनु-, आर्टिकल 17 भारतीय संविधान में अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है। क्वेश्चन नंबर 86, भारतीय संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो ये है मौलिक अधिकार और ये आर्टिकल 21 में आता है। भारतीय संविधान में जीवन का अधिकार मौलिक अधिकार है और ये आर्टिकल 21 में आता है। क्वेश्चन नंबर 87, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना किस देश के संविधान से ली गई है? तो वो ली गई है आयरलैंड से। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना, अ, आयरलैंड के संविधान से ली गई है। क्वेश्चन नंबर 88, मूल कर्तव्यों का वर्णन, वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 51 क में है। मूल कर्तव्यों का फंडामेंटल ड्यूटीज का जो वर्णन है वो संविधान के अनुच्छेद 51 क में है। क्वेश्चन नंबर 89, किस अनुच्छेद में राज्य को ग्राम पंचायतों के गठन का निर्देश दिया गया है? तो आर्टिकल 40, अनुच्छेद 40 में राज्य को ग्राम पंचायतों के गठन का निर्देश दिया गया है।
क्वेश्चन नंबर 90, भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करके देगा? उपराष्ट्रपति को, अनुच्छेद 56 वन में। भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देगा और ये अनुच्छेद आर्टिकल 56 वन में आता है। क्वेश्चन नंबर 91, समवर्ती सूची प्रस्तावना की भाषा की अवधारणा किस देश से ली गई है? तो ये ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। समवर्त, समवर्ती सूची और प्रस्तावना की भाषा की अवधारणा किस देश से ली गई है? तो वो ली गई है ऑस्ट्रेलिया से। क्वेश्चन नंबर 92, संविधान संशोधन प्रक्रिया किस देश से ली गई है? तो वो है दक्षिण अफ्रीका से। संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है वो दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। क्वेश्चन नंबर 93, समान सिविल कोड किस अनुच्छेद में है? तो वो है आर्टिकल 44 में, आर्टिकल 44 में, अनुच्छेद 44 में, समान, समान सिविल कोड। क्वेश्चन नंबर 94, भारत के एकमात्र निर्विरोध निर्वाचित राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर नीलम संजीव रेड्डी। भारत के एकमात्र निर्विरोध निर्वाचित राष्ट्रपति डॉक्टर नीलम संजीव रेड्डी थे। क्वेश्चन नंबर 95, राज्यसभा का गठन किस वर्ष हुआ था? तो 1952 से, और ये प्रथम, इसका जो प्रथम सत्र हुआ था 13 मई 1952 को शुरू हुआ था। राज्यसभा का गठन उन्नीस सौ बावन में हुआ था और इसका जो प्रथम सत्र हुआ था वो 13 मई उन्नीस सौ बावन में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 96, लोकसभा के अध्यक्ष के वेतन और भत्ते कौन निर्धारित करता है? तो वो संसद निर्धारित करती है अनुच्छेद 97 में। लोकसभा के अध्यक्ष के वेतन और भत्ते संसद द्वारा जो है वो निर्धारित किए जाते हैं और ये अनुच्छेद 97 में आता है। क्वेश्चन नंबर 96, एक वर्ष में संसद के कम से कम कितनी बैठकें होनी जरूरी है? तो वो है दो, दो बार, और ये छः माह का अंतराल होना चाहिए इसमें। और आर्टिकल 85, एक वर्ष में संसद का कम से कम दो बैठकें होनी चाहिए और इसके बीच में मैक्सिमम जो अंतराल होगा, मैक्सिमम जो डिफरेंस होगा वो छः माह से अधिक नहीं होना चाहिए और ये आर्टिकल 85 में आता है। क्वेश्चन नंबर 97, लोकसभा की कार्यवाही आयोजित करने के लिए अपेक्षित घनपूर्ति कोरम क्या है? तो एक बटा दस भाग, और राज्यसभा में 25 और लोकसभा में 55 मेंबर होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर 97, लोकसभा की कार्यवाही आयोजित करने के लिए अपेक्षित घनपूर्ति या फिर कोरम क्या है? तो वो है एक बटा दस भाग, और इसमें राज्यसभा के 25, 25 और लोकसभा के 55 मेंबर होने चाहिए मिनिमम। क्वेश्चन नंबर 98, प्रधानमंत्री की नियुक्ति किस अनुच्छेद में होती है? तो ये अनुच्छेद 75 वन में। प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति होती है वो किस आर्टिकल में आती है? तो वो आर्टिकल आता है 75 वन में। क्वेश्चन नंबर 99, सरकारिया आयोग का गठन किस विषय पर था? तो ये केंद्र राज्य संबंध पर था और ये वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में गठित किया गया था। सरकारिया आयोग का गठन जो था वो केंद्र और राज्य सरकार के संबंध पर था और ये उन्नीस सौ तिरासी में गठित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 100, राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो वो होते हैं प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय एकता परिषद के अध्यक्ष भी होते हैं।
क्वेश्चन नंबर 101, राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख होता है राज्यपाल, और ये आर्टिकल 154 में आता है। राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख होता है राज्यपाल, और ये आर्टिकल 154 में आता है। क्वेश्चन नंबर 102, सूचना का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ था? आप इसे कमेंट बॉक्स में बताएं। क्वेश्चन नंबर 103, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो ये भी प्रश्न जो है वो आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, subscribe कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, और, और आपको लगता है कि इस वीडियो के माध्यम से किसी दूसरे पर्सन की हेल्प भी हो सकती है तो आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो के प्रति अपने राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Thank you very much दिल से।